हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। Permanent sarkarinaukri की बात करेंगे इस वीडियो में। सिमुलतला सरकारी आवासीय विद्यालय जमुई से जो है vacancy आई है, प्राचार्य, उप प्राचार्य और इसके अलावा जो है माध्यमिक शिक्षक और उच्च माध्यमिक शिक्षक के पदों पर जो भर्ती के दोनों अलग अलग विज्ञापन जारी किए गए हैं। सैलरी की अगर हम बात करें, काफ़ी अच्छी सैलरी रहेगी, लेवल 11, लेवल 12 के अकॉर्डिंग जो है सैलरी रहने वाली है। तो बाकी जो है नोटिफिकेशन में सारी चीज़ें चेक करने वाले हैं। सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। स्टार्टिंग date देखेंगे कि कब से जो है अप्लाई करना होगा और last date देखेंगे और सिलेक्शन कैसे रहेगा, आयु योग्यता क्या मांगी गई है। बिल्कुल Permanent sarkarinaukri है। तो सबसे पहले जो है मैं आप लोगों को विज्ञापन संख्या 29 2024 सिमुलतला आवासीय विद्यालय जमुई में है और माध्यमिक शिक्षक के कुल 41 और उच्च माध्यमिक शिक्षक के कुल 21 पदों पर यह vacancy आई है। दूसरा विज्ञापन है विज्ञापन संख्या तीस ऑब्लिक टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर और ये भी सिमुलतला आवासीय विद्यालय ही है जमुई में। प्राचार्य का कुल एक पद है और उप प्राचार्य के कुल यहाँ पर भी एक पद है। उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए सब्जेक्ट यहाँ दिए हैं भौतिकी, रसायन, गणित, वनस्पति विज्ञान, जंतु विज्ञान, इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, मनोविज्ञान, दर्शन शास्त्र, गृह विज्ञान और कंप्यूटर विज्ञान। माध्यमिक शिक्षक के लिए अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, भौतिकी, गणित, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, आर्ट प्लस क्राफ्ट, कंप्यूटर संगीत, नृत्य और शारीरिक शिक्षा। तो माध्यमिक शिक्षक के जो 41 पद हैं, जिसमें से 14 पद महिलाओं के लिए आरक्षित हैं। वेतनमान लेवल 9 के अकॉर्डिंग रहेगा। योग्यता यहाँ पर कहा है भारत का नागरिक हो, यानी बाहरी राज्य के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से ये vacancy है। केंद्र या बिहार सरकार द्वारा आयोजित करवाए गए शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट आपका क्वालिफाई होना चाहिए, सी टेट, एस टेट, पचपन प्रतिशत मार्क्स के साथ में आपका ग्रेजुएशन हो, बीएड की डिग्री यहाँ पर मांगी गई है। ठीक है, हम बात कर रहे हैं माध्यमिक शिक्षक के जो 41 पदों पर जो vacancy आई है उसकी। उसके बाद उच्च माध्यमिक शिक्षक के 21 पदों पर vacancy है, जिसमें 6 पद जो हैं महिलाओं के लिए हैं। उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए सैलरी काफी अच्छी रहने वाली है, लेवल 11 के अकॉर्डिंग। क्वालिफिकेशन कहा है भारत का नागरिक हो, शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए, न्यूनतम 55% अंकों के साथ जो है मास्टर डिग्री आपकी आपके सब्जेक्ट की होनी चाहिए। सब्जेक्ट मैंने आप लोगों को बता दिए हैं और साथ में बीएड भी होना जरूरी है। उम्र सीमा यहाँ पर 25 वर्ष कही गई है।
सामान्य कोटि की अधिकतम सीमा 40 वर्ष है। पिछड़ा और अत्यंत पिछड़ा वर्ग की 43, एस सी एस टी की 45, अनारक्षित महिला की 43 है। अनरिजर्व कैटेगरी की जो महिला है उसकी 43 यहाँ पर अधिकतम आयु सीमा है। चयन जो है यहाँ पर एग्जाम रहेगा, प्रारंभिक परीक्षा, लिखित परीक्षा और साक्षात्कार। आरक्षण के लिए इन्होंने लिखा है कि आरक्षण का लाभ उन्हीं उम्मीदवारों को मिलेगा जिनका स्थायी निवास बिहार राज्य में हो, अर्थात जो बिहार के मूल निवासी हो। ठीक है, तो ये चीज जो है आपको स्पष्ट हो गई कि बाहरी राज्य के कैंडिडेट जो है वो जनरल में ही काउंट होंगे। और जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं वो मैं हाईलाइट कर देती हूँ। शुल्क यहाँ पर जो है जनरल कैटेगरी के लिए, सामान्य अभ्यर्थी के लिए 600, केवल बिहार राज्य के एस सी एस टी कैटेगरी के जो है डेढ़ सौ रुपए और बिहार राज्य की स्थायी निवासी आरक्षित या अनारक्षित वर्ग की महिला उम्मीदवार के लिए डेढ़ सौ रुपए। बाकी जो है बाहरी राज्य के कैंडिडेट के लिए छह सौ रुपए ही है। दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए जो है डेढ़ सौ रुपए है। ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि 25 अप्रैल 2024 से है और 16 मई 2024 तक रहने वाली है। अभी जो है दूसरा नोटिफिकेशन देख लेते हैं और इसमें भी जो है अंतिम date और अप्लाई करने की date जो है अलग-अलग है। यहाँ वेतनमान जो है लेवल 13 के अकॉर्डिंग प्राचार्य का रहेगा, उप प्राचार्य का लेवल 12 के अकॉर्डिंग है। क्वालिफिकेशन यहाँ पर इन्होंने कहा है किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कला, विज्ञान, वाणिज्य, अभियंत्रण प्रबंधन में 50% अंकों के साथ में मास्टर डिग्री आपकी होनी चाहिए, बीएड आपका होना चाहिए या फिर राज्य सरकार द्वारा घोषित समकक्ष शिक्षक प्रशिक्षण की योग्यता आपके पास होनी चाहिए। साथ में यहाँ पर अनुभव बिल्कुल चाहिए, मान्यता प्राप्त इंटरमीडिएट विद्यालय में 15 वर्ष का अनुभव हो, जिसमें 10 वर्ष का स्नातक या स्नातकोत्तर शिक्षक और 5 वर्ष का शैक्षिक प्रशासक के रूप में अनुभव यहाँ पर मांगा गया है। सैलरी जो है वो बहुत अधिक है। उम्र सीमा कम से कम यहाँ पर लिखा है कि न्यूनतम 40 वर्ष और अधिकतम 55 ईयर। ठीक है, सेवानिवृत्त जो रिटायर्ड हैं उनकी आयु सीमा है यहाँ पर अधिकतम 60। चयन जो है यहाँ पर भी प्रारंभिक परीक्षा होगी, लिखित परीक्षा रहेगी और साक्षात्कार रहेगा। इसमें इन्होंने लिखा है कि मुख्य परीक्षा के लिए यहाँ पर किसी एक विषय का चयन करना होगा जिसमें चयनित विषय से संबंधित ही प्रश्न होंगे। तो आप फॉर्म भरेंगे जब तो वहां पर आपको एक सब्जेक्ट लिखना होगा जिसमें आप एग्जाम देना चाहेंगे उस विषय में भौतिकी, रसायन विज्ञान, गणित, मनोविज्ञान, दर्शन शास्त्र, हिंदी भाषा एवं साहित्य, वनस्पति विज्ञान, जंतु विज्ञान, इतिहास, राजनीतिक विज्ञान, भूगोल, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र। उसके बाद जो है इंग्लिश, संस्कृत, उर्दू, लिटरेचर, वाणिज्य शास्त्र एवं लेखा विधि, व्यवसाय अध्ययन और उद्यमिता।
तो इन सब्जेक्ट में से एक सब्जेक्ट जो है वो आप चूज करें और उसके बाद जो है आपका एग्जाम उसी सब्जेक्ट से संबंधित प्रश्नों से लिया जाएगा। शुल्क जो है वो बिल्कुल समान रहेगा जो अभी बताया मैंने। यहाँ पर जो है date आप देख लें, 30 अप्रैल 2024 से ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे प्राचार्य उप प्राचार्य के लिए और 21 मई जो है last date रहेगी। तो वीडियो जो है काफ़ी लंबा हो जाएगा क्योंकि नोटिफिकेशन जो है वो काफ़ी बड़ा है। आप लोग चेक कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं यदि आप आवेदन करना चाहेंगे। मेन वेबसाइट पर जैसे ही आएंगे B P S C dot B I H dot N I C dot in, Bihar public service commission की मेन वेबसाइट पर आप आ जाएंगे और यहाँ पर आप लोगों को 14 मार्च 2024 का important notice, advertisement for the post of principal and vice principal, Simultala residential school, आवासीय विद्यालय की vacancy है ये। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आप विज्ञापन जो है आपको पूरा दिखाई देगा। दूसरा जो मैंने आपको बताया तो यहाँ पर है 13 date से 13 मार्च 2024 को advertisement for the post of secondary and higher secondary teachers in Simultala residential school of Jamui. ठीक है, तो गवर्नमेंट ऑफ बिहार की तरफ से ये vacancy है, Permanent गवर्नमेंट job है। आवासीय विद्यालय में जो है शिक्षक बनने का ये काफ़ी अच्छा अवसर है। सैलरी काफ़ी अच्छी है आप लोगों की यहाँ पर रहने वाली है। अगर आपका सिलेक्शन होता है एग्जाम के थ्रू ही जो है सिलेक्शन होगा। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.